क्योंकि ये गरीब की पार्टी है, भाजपा की तरह पार्टी नहीं, सभी को ले दे के चल, चलती है। और आज पूरे जिला का एक मांग था कि नवादा का ही बेटा नवादा का नेता हो।
लालू ने बीजेपी की मुश्किलें बढ़ाने के लिए नवादा से Shravan Kushwaha को मैदान में उतारा है। जो तस्वीरें निकलकर सामने आई थी जहां पर राबड़ी देवी और लालू प्रसाद यादव खुद Shravan Kushwaha को टिकट देते नजर आए थे और अब Shravan Kushwaha जब मीडिया कर्मियों से बातचीत करते नजर आए तो उन्होंने कहा कि राजद गरीबों की पार्टी है। आज Tejashwi Yadav और लालू प्रसाद यादव ने इसे साबित कर दिया है, राजद भाजपा की तरह नहीं है। नवादा के लोगों की ये मांग थी कि नवादा का लड़का ही चुनाव लड़े और मुझे टिकट दिया गया, मुझ पर भरोसा जताया गया, मैं इस तमाम काम के लिए आभारी रहूंगा। इसके अलावा Shravan Kushwaha जब आज मीडिया कर्मियों से बातचीत करते नजर आए तो उन्होंने ये भी कहा कि Tejashwi Yadav ही 2025 में बिहार के मुख्यमंत्री होंगे। Tejashwi Yadav ने ये साबित कर दिया कि राजद बीजेपी नहीं है, भाजपा की तरह पार्टी नहीं है, ये गरीबों की पार्टी है, अल्पसंख्यक की पार्टी है और यही पार्टी ऐसी है जो गरीबों को टिकट देती है। मीडिया कर्मियों से बातचीत करने के दौरान Shravan Kushwaha क्या कुछ कहते नजर आए हैं, पहले आप सुनिए।
बिहार में पिछड़ों, अति पिछड़ों, दलित, महादलित, अल्पसंख्यक सभी लोगों को ख्याल रखकर टिकट दिया जा रहा है, क्योंकि ये गरीब की पार्टी है, भाजपा की तरह पार्टी नहीं, सभी को ले दे के चल, चलती है। और यह आज माननीय बड़े भाई लालू प्रसाद यादव जी, भाई तेजस्वी जी, हम लोगों के गार्जियन आज यह साबित कर दिए कि नहीं, यह गरीब की पार्टी है और आने वाला समय में 2025 में भाई Tejashwi Yadav मुख्यमंत्री होंगे, इसे कोई रोक नहीं सकता।
क्या कुछ काम होगा क्षेत्र को लेकर, क्या कुछ काम होगा?
देखिए, क्षेत्र में हमारा जो नवादा जिला से आते हैं हम, और नवादा जिला में प्रत्येक बार बाहरी उम्मीदवार जीत कर आया है और आज पूरे जिला का एक मांग था कि नवादा का ही बेटा नवादा का नेता हो।
नहीं, ये सवाल ये है कि आप एमएलसी चुनाव भी लड़े थे, आप एक बड़ी
तो नवादा का सीट जो है वो भाजपा के पास है श्रवण जी।
भाजपा भाजपा से वहां से जो
जवाबदेही लोकसभा टिकट मिला आपको, इतनी बड़ी
नवादा का सीट
उम्मीदवार
जवाबदेही है ये।
भाजपा के पास है।
हैं तो कहीं नहीं माना जा रही है।
कोई नवादा में लड़ाई नहीं है, कोई लड़ाई नहीं, महागठबंधन जीतेगी और अपार समर्थन समर्थन के साथ जीतेगी।
कितना बड़ा जवाबदेही इसे मानते हैं, टिकट मिला है, कितनी बड़ी जवाबदेही?
आपने देखा कि Shravan Kushwaha ने आभार जताया है। उन्होंने Tejashwi Yadav और लालू प्रसाद यादव का दिल से आभार जताया और कहा कि मुझ पर भरोसा किया गया, मुझे जैसे गरीब को पार्टी ने टिकट दिया, ये बहुत बड़ी बात है। नवादा से टिकट मिलने के बाद Shravan Kushwaha बेहद ही ज्यादा खुश नजर आए। उन्होंने Tejashwi Yadav और लालू प्रसाद यादव को आभार जताया और कहा है कि नवादा की जनता ये चाहती है कि Tejashwi Yadav मुख्यमंत्री बने और 2025 में वही मुख्यमंत्री होंगे। हालांकि लालू प्रसाद यादव ने अब कुशवाहा कार्ड खेल दिया है। बीजेपी यादव कार्ड खेलकर लालू प्रसाद यादव की मुश्किलें बढ़ाए। इससे पहले कुशवाहा कार्ड खेलकर लालू प्रसाद यादव ने एक मास्टर स्ट्रोक फेंक दिया है और राजनीतिक पंडितों का ऐसा मानना है कि इस बार के चुनाव में खासकर बिहार में अगर मोदी लहर नहीं हुई तो लालू प्रसाद यादव बड़ी बाजी जीत सकते हैं। बीजेपी की मुश्किलें बढ़ सकती है। बीजेपी बहुत ही ज़्यादा मुश्किलों में है बिहार में, क्योंकि लालू प्रसाद इस बार ये नहीं देख रहे हैं कि कौन मेरे पार्टी के सबसे ज़्यादा करीब है, किस नेता को हमें देना चाहिए। सिर्फ ये देख रहे हैं कि किस लोकसभा सीट पर कौन मजबूती से रहेगा, बीजेपी की वोट बैंक को कम करेगा और भारी मतों से RJD को, महागठबंधन को जीत दिलाएगा और उसी उसी कैंडिडेट को टिकट दिया जा रहा है। Shravan Kushwaha भी इस मास्टर स्ट्रोक का हिस्सा है। Shravan Kushwaha को टिकट देना बीजेपी की मुश्किलों को साफ तौर पर बढ़ाना है। देखना दिलचस्प होगा। लोकसभा चुनाव के नतीजे जैसे आते हैं, समझ में आने लगेगा कि आखिर किसका मास्टर स्ट्रोक काम किया, क्या बीजेपी अपने तमाम सीटों पर इंटैक्ट है और महागठबंधन उस सीट को जीत चुकी है, या फिर क्या कुछ निकलकर सामने आएगा। तमाम खबरों से हम आपको रूबरू कराएंगे। देखते रहिएगा First Bihar Jharkhand. धन्यवाद।
ये लो मुंह मीठा करो, आज मैंने अपना जॉब छोड़ दिया, अब हम पूर्णिया वापस जाएंगे।
जॉब छोड़ दिया है मतलब? ये घर कैसे चलेगा, हम करेंगे क्या और माँ बाबूजी क्या बोलेंगे?
इसलिए मैं एक और मिठाई का डब्बा लाया, अपने बिजनेस के लिए लोन अप्रूव हो गया।
अरे लोन अप्रूव हो गया वो तो ठीक है, लेकिन पूर्णिया में हम रहेंगे कहाँ? अपना घर भी तो नहीं है वहाँ।
इसलिए तो एक और मिठाई का डब्बा अलग से लाया हूं। हमने पूर्णिया में घर ले लिया है, पूर्णिया के ई होम्स पैनोरमा में।
पूर्णिया में पैनोरमा ग्रुप लेकर आए हैं ई होम्स पैनोरमा, बड़ा घर, आलीशान जिंदगी और अत्याधुनिक सुविधाओं के संग।
अरे अरे अब क्यों मुंह मीठा करवा रही हो?
क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे हैं।
घर वापसी की खुशी पूर्णिया में ई होम्स पैनोरमा के संग। E Homes Panorama, luxurious lifestyle redefined.